ये देखिए दोस्तों, इसे देखते ही मुंह में पानी आ रही है ना, और ये देखने में रसीली और जूसी भी लग रहे हैं। बिल्कुल लग रहे हैं क्या कोई हलवाई की दुकान से मैंने लेके आई है, नहीं, मैं इसे घर की दो चीज़ों से ही बनाई हूँ और ये बहुत ही आसान है बनाना, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो चलती हूँ किचन में। मैंने यहाँ पे दो नींबू को कट करके उसके रस निकाल ली थी और रस में चार चम्मच के करीब पानी मिला दी थी। तो मैं गैस ऑन करके एक गमले में दो लीटर लगभग दूध को रख दी थी। तो ये देखिए दूध से उबाल आ गए हैं। अब मैं उसमें थोड़े थोड़े नींबू के रस को डाल दूँगी और चम्मच की मदद से मिलाते जाऊँगी। तो ये देखिए दूध से छेने बन गए हैं। अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ और इसे कॉटन के कपड़े में छान लूँगी। और मैं छेने को एक फ्रेश पानी से धो ली थी और कॉटन के कपड़े में बांध के मैं थोड़ी देर छेने को छोड़ दी थी। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से रेडी है। अब मैं इसे हाथों की मदद से मसलूँगी। तो मुझे इसे इतना मसलनी है कि ये सॉफ्ट रेड होके रेडी हो जाए। तो ये देखिए मैं इसे मसल ली हूँ और मसलते मसलते हाथ में ऑयल जैसा आना स्टार्ट हो जाएंगे तो उससे पता चलता है कि छेने बिल्कुल मसला गए हैं। तो मैं इसमें दो चम्मच के करीब सूजी डाल दूँगी और उसे फिर से मसलूँगी। सूजी डालने से क्या होती है कि बाइंडिंग अच्छी होती है। देखिए मैं सूजी डाल के भी इसे अच्छी तरह से हल्के हल्के हाथों से मसल के एक डो की तरह रेडी कर ली हूँ। अब मैं गैस ऑन करूँगी। उसके बाद आपके पास गमले या इस टाइप का कुछ कढ़ाई वगैरह कुछ हो तो आप उसी में करें। तो मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो रखी हूँ और गमले में दो चम्मच चीनी डाल दूँगी। मैं इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाल रही हूँ और मुझे चीनी को मेल्ट करनी है। तो ये देखिए चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो गए हैं और इसका कलर भी ब्राउन हो गया है। अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे चार कटोरी, आपके पास अगर इस टाइप का कटोरी या गिलास जो हो आप उसी से मेजरिंग कर लें। तो मैंने यहाँ पे चार कटोरी पानी डालूंगी और पानी के आधे यानी दो कटोरी मैं इसमें चीनी डाल दूँगी। जब आप इसमें पानी डालेंगे तो जो चीनी को मेल्ट की थी वो टाइट हो जाते हैं। इसे घबराने की कोई बात नहीं है, ये धीरे धीरे चाशनी में मेल्ट हो जाएंगे। तो अब मैं इसमें चीनी डाल दी और दो इलायची को मैं कूट ली थी उसे भी मैं इसमें डाल दूँगी। इससे क्या होता है ना, इसका स्वाद अच्छा आता है। उसके बाद मैं गैस की फ्लेम को हाई मीडियम फ्लेम पे कर दी हूँ और इसे धीरे धीरे चला लूँगी। तो अब मुझे उबाल आने का वेट करना है। तब तक मैं यहाँ पे छेने की छोटे छोटे बॉल्स बना लेती हूँ। आप जिस टाइप का बनाना चाहते हो उस टाइप का बना लें। तो ये देखिए चीनी से उबाल आना स्टार्ट हो गए हैं। अब मैं उसमें एक एक करके छेने वाली बॉल्स डालती जाऊंगी। तो जितना एक बार में आटे आप उतना ही पकाएं। तो ये देखिए मैंने इतना ही बनाई थी कि वो अट गए अच्छी तरह से।
तो अब मैं इसे थोड़ी देर पका लूँगी, उसके बाद इसे एक ढक्कन से ढक दूँगी। तो मुझे इसे पूरा कवर नहीं करनी है। तो ये देखिए, ये पक गए हैं। मैं इसे हटा के देखती हूँ ढक्कन। तो ये देखिए कि इतने बड़े बड़े बॉल्स हो गए कि इसको पलटने में भी दिक्कत होने लगी। तो मैं उसे पलट के कढ़ाई में कर ली हूँ। तो आप ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें। तो अब इसे बीच बीच में ऐसे करके चला दें। इसे हल्के हल्के हाथों से चलाएं, नहीं तो ये टूट सकते हैं। तो अगर चाशनी गाढ़ी हो जाए तो आप उसमें गर्म पानी डालें, ठंडे पानी बिल्कुल भी ना डालें। तो देखिए मेरी चाशनी गाढ़ी हो गई थी तो मैं उसमें एक कटोरी के लगभग गर्म पानी डाल दे रही हूँ और उसे एक चम्मच की मदद से हल्के हल्के हाथों से इसे मिला लूँगी। तो अब मैं फिर से ढक्कन ढक दे रही हूँ। तो इसे पकने में 30 से 40 मिनट लग ही जाते हैं। और ये देखिए 30 से 40 मिनट हो गए और ये पक के बिल्कुल रेडी हैं। ये गरम में बहुत ही सॉफ्ट रहते हैं, ठंडे होने के बाद ये थोड़े टाइट हो जाएंगे और खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए ठंडे होने में एक घंटे हो गए हैं। अब मैं इसे एक प्लेट में सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए लग रहे ना बिल्कुल जूसी और रसीली। और यकीन मानिए मैं इसे घर पे बनाई हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।